B alone can do a work in 15 days while A, B and C together can do the same work in 5 days. If A alone takes 8 days less than C to complete the same work, then in how many days C alone can complete 3 by 4th of the same work? Question में क्या कह रहा है कि B किसी काम को कितने दिन में करता है? 15 डेज में करता है, और A plus B plus C उस काम को कितने दिन में करते हैं? वो करते हैं बच्चों 5 डेज में। तो मैंने आपको बताया कि जब भी इस तरह का क्वेश्चन हो तो टोटल वर्क को आप एक ऐसे यूनिट में अज्यूम करो जो टाइम के एलसीएम के टर्म्स में हो, कॉमन मल्टीपल में हो। सिंपली लेट से मैं इसको बोलता हूं कि 30 यूनिट वर्क डन है। तो अगर B 15 days में 30 यूनिट काम करता है तो B पर डे कितना काम करेगा? सिंपली 2 यूनिट। क्लियर है? और A plus B plus C 5 days में 30 यूनिट काम करता है तो पर डे ये कितना काम करेंगे? सिंपली 6 यूनिट। ये क्लियर है? आपको पता है कि A plus B plus C का वैल्यू 6 है और उसमें से B 2 है, तो यहां से मैं बोलूं कि A plus C का वैल्यू कितना हो जाएगा, तो आप बोलोगे सिंपली 4। ये क्लियर है? अब हमें नहीं पता कि A और C कितना काम कर रहा है, तो अज्यूम कर लो कि A कितना काम कर रहा है, वो कर रहा है x यूनिट, तो B कितना काम करेगा बच्चों? ऑफ कोर्स 4 माइनस एक्स करेगा। ये क्लियर है? तो मैं पूछूं कि अगर A अकेले इस काम को कितने दिन में करेगा, तो आप सिंपली लिखोगे 30 डिवाइडेड बाई क्या होगा, x, टोटल यूनिट और पर डे का एफिशिएंसी। अगर मैं पूछूं C अकेले इस काम को कितने दिन में करेंगे, तो आप क्या लिखोगे, टोटल यूनिट 30 और डिवाइडेड बाई पर डे का एफिशिएंसी, तो 4 माइनस एक्स हो जाएगा। ये क्लियर है? और यहां पे गिवन है कि A और C के बीच में डे का डिफरेंस कितना है, 8 डेज का। A 8 डेज कम ले रहा है, इसका मतलब क्या होगा, C ज्यादा टाइम लेगा। तो आप क्या लिखोगे, C माइनस A का जो टाइम है वो किसके इक्वल होगा, 8 डेज के। तो C को लगने वाला टाइम कितना था, वो था 30 divided by 4 minus x. Don't worry, मैं कोई क्वाड्रेटिक इक्वेशन फॉर्म नहीं करूंगा। और यहाँ पे A का वैल्यू क्या आ जाएगा, 30 divided by x is equal to क्या होगा, 8। ये क्लियर है? तो यहां से आप क्या लिख सकते हो, 1 divided by 4 minus x and minus 1 divided by x is equal to 8 by 30। बोले तो ये हो जाएगा 4 बाई 15। हमने 2 से इसको 4 और 2 से इसको 15 कर दिया है। तो यहाँ पे ये आ गया 1 divided by 4 minus x minus 1 upon x is equal to क्या है, 4 बाई 15। ये क्लियर है? नाउ यहाँ पे थोड़ा सा कॉमन सेंस का यूज करो। आपको गिवन है कि ए सी से कम टाइम लेता है, और a plus सी का वैल्यू किसके इक्वल है, फोर के इक्वल है। तो ऑफ कोर्स a का जो वैल्यू होगा वो टू से ज्यादा होगा। टू और टू इफिशियंसी होगा तो दोनों सेम टाइम लेंगे। तो हमें ये हिंट मिल गया कि जो x का वैल्यू है वो टू से ज्यादा होगा। तो हम नॉर्मल सेंस में वैल्यू कितना अज्यूम करेंगे, two, two point two five, two point five and something like this. ये क्लियर है? ऐसा तो हम नहीं करेंगे बच्चों की two point three three, two point four seven इस तरह के कॉम्प्लेक्स नंबर को अज्यूम करेंगे। एग्जामिन जिसने भी क्वेश्चन फॉर्म किया है वो थोड़ा बहुत तो इजीनेस दिया होगा ना। तो लेट्स से x का वैल्यू 2.5 अज्यूम करते हैं। तो x का वैल्यू अगर हम 2.5 अज्यूम करेंगे बच्चे तो 4 माइनस एक्स का वैल्यू कितना हो जाएगा, ये सिंपली हो जाएगा 1.5। ये क्लियर है? 2.5 बोले तो 5 बाई टू और ये कितना हो जाएगा 3 बाई टू। हमें ये भी देखना था कि डिनोमिनेटर में 15 चाहिए, यानी 3 और 5 का फैक्टर चाहिए। तो यहाँ पे हमें दिख रहा है एक 5 मिल रहा है और एक 3 मिल रहा है, ये क्लियर है? तो अब हमें 1 माइनस फोर माइनस एक्स का वैल्यू कितना था बच्चों, ये थ्री बाई टू था, तो हमने थ्री बाई टू लिख दिया। 1 माइनस एक्स का वैल्यू कितना था, फाइव बाई टू, तो 1 डिवाइडेड बाई ये फाइव बाई टू हो जाएगा। ये कितना हो जाएगा simply two by three and minus ये हो जाएगा टू बाई फाइव। यहां से बच्चों अगर हम एलसीएम लेंगे तो ये 15 आ जाएगा, तो ये हो जाएगा 10 एंड माइनस हो जाएगा 6, दैट इंप्लाई फोर बाई फाइव। तो यहां से हमें प्रिसाइजली मिल गया कि x का वैल्यू कितना होगा, x का वैल्यू होगा बच्चे 2.5। बोले तो आपको ये पता चल गया कि A की एफिशिएंसी कितनी है। A की एफिशिएंसी अब आपको स्ट्रेट फॉरवर्ड मिल गया 2.5, B की एफिशिएंसी आपको मिल गया था, B कितना था ऑलरेडी गिवन था, वो 2 था, और C की एफिशिएंसी कितनी मिल गया बच्चों 1.5। अब आपको निकालना क्या था, आपको निकालना था कि C three by four of the work कितने दिन में करेगा। तो C पर डे कितना काम कर रहा है 1.5, और उसको करना क्या है, टोटल वर्क डन आपने अज्यूम किया था 30, उसका थ्री बाई फोर, ये क्लियर है, और डिवाइडेड बाई जो उसका एफिशिएंसी है 1.5 है, तो ये कितना हो जाएगा थ्री बाई टू हो जाएगा, ये क्लियर है। तो यहां से आप क्या लिखोगे बच्चे, ये हो जाएगा simply thirty into three divided by four और इंटू क्या लिखोगे टू बाई थ्री। तो यहां से क्या कैंसिल हो जाएगा, 3 से ये 3 कैंसिल हो जाएगा, 2 से ये 2 एंड 2 से ये 15। सो सी को कितना टाइम लगेगा बच्चों, 15 डेज लगेगा। सो यही हमारा क्या हो जाएगा आंसर। सो आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। देखो समटाइम्स आपको थोड़ा बहुत हिट एंड ट्रायल करना पड़ेगा, नहीं तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन फॉर्म करना पड़ जाएगा। ये क्लियर है? मैक्सिमम इस तरह के क्वेश्चन मैंने देखा है 1.5, 2, 2.5 समथिंग लाइक straight forward number रहता है। ये क्लियर है? तो आप इसको एज ए कंक्लूजन भी याद कर सकते हो। सो आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। So thanks for watching the video. If you like the video do subscribe the channel and share the channel with your friends.